नमस्कार, स्वागत है सभी anganbadi बहनों का आज के इस नए वीडियो में। तो जैसा कि आप हमारी स्क्रीन पे देख पा रहे होंगे कि 29 बारह 2021 को icds विभाग की तरफ से एक लेटर जारी किया गया है, जिस लेटर में anganbadi सेविकाओं को कुछ निर्देश दिए गए हैं, जैसे कि 7 जनवरी 2022 से पहले आप सभी को पोषण ट्रैकर ऐप पे जो anganbadi सेविकाएं ऑनलाइन डेटा भरते समय गलतियां की है उनको आपको जल्द से जल्द सुधार कर लेना है, क्योंकि आप सभी को मालूम होगा कि 8 जनवरी से लेके 14 जनवरी 2022 के बीच एक अभियान चलाया जाएगा, जिस अभियान का नाम है स्वस्थ बालक बालिका स्पर्धा। तो इस अभियान से पहले आपको क्या-क्या तैयारियां करनी है, क्या-क्या सुधार कर लेना है पोषण ट्रैकर एप्लीकेशन में, और आपको anganbadi केंद्र पर क्या-क्या व्यवस्थाएं कर लेनी है, इसी के बारे में आपको इस वीडियो में जानकारी मिलने वाली है। तो आज की ये वीडियो काफ़ी यूज़फुल है आप सभी anganbadi बहनों के लिए। आप सभी को वीडियो पसंद आए तो इस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके घंटी के बेल नोटिफिकेशन दबाने के बाद ऑल का बटन जरूर सेलेक्ट कर लीजिएगा। तो चलिए जानते हैं कि इस लेटर में और क्या-क्या निर्देश दिए गए हैं। जैसे कि यहाँ पे देख सकते हैं, इस लेटर की जो संचिका संख्या है 6419 और इस लेटर को जारी करने वाले हैं निदेशक icds निदेशालय बिहार पटना। सेवा में सभी जिला प्रोग्राम पदाधिकारी, सभी बाल विकास परियोजना पदाधिकारी बिहार पटना, यानी कि पूरे बिहार में इस लेटर को जारी किया गया है। और जैसे कि आप सभी को मालूम होगा कि जो ये स्वस्थ बालक बालिका स्पर्धा चलाया जा रहा है वो पूरे भारत की anganbadi सेविकाओं को ये काम करना है और इसे आप लोग गंभीरता से लें, क्योंकि आपको इसमें जो बच्चों का एक्चुअल हाइट और वेट है उसको डालना है और क्या-क्या गलतियां आपको नहीं करनी है आपको इसी वीडियो में जानकारी मिलने वाली है। जैसे कि इस लेटर का जो विषय देखेंगे, पोषण ट्रैकर एप्लीकेशन में 0 से 6 वर्ष के बच्चों के प्रोफाइल में वास्तविक सूचना अद्यतन करने के संबंध में। जैसे कि पोषण ट्रैकर एप्लीकेशन पर जो 0 से 6 वर्ष के बच्चे हैं उनका जो प्रोफाइल अपडेट है उसमें जो बच्चों का जन्म तिथि दिया गया है और जो बच्चे का वास्तविक जन्म तिथि है उसमें कुछ गड़बड़ियां पाई गई है। इसी के संबंध में anganbadi सेविकाओं को ये निर्देश मिले हैं कि आपको इनका जो प्रोफाइल अपडेट है उनको जल्द से जल्द सुधार कर लेना है। महाशय, उपयुक्त विषय के संबंध में सूचित करना है कि दिनांक 8 से 14 जनवरी 2022 तक स्वस्थ बालक बालिका स्पर्धा कार्यक्रम किया जाना है। कार्यक्रम के सफलतापूर्वक संचालन हेतु दिनांक 24 बारह 2021 को राज्य स्तरीय टीम के द्वारा पटना, नालंदा एवं वैशाली जिला के चयनित केंद्रों का भ्रमण कर बच्चों का वृद्धि निगरानी कराते हुए पोषण ट्रैकर एप्लीकेशन पर W H O growth chart से मिलान कराया गया।
जैसे कि यहाँ पे देख सकते हैं कि बताया जा रहा है कि जो राज्य स्तरीय टीम है उनके द्वारा 24 बारह 2021 को भ्रमण करके बच्चों का वृद्धि निगरानी पोषण ट्रैकर एप्लीकेशन पर कराते हुए डब्ल्यू एच ओ चार्ट के मुताबिक जो उनका हाइट और वेट है उसको मिलान कराया गया और उसमें क्या पाया गया आइए जानते हैं। जैसे कि उक्त कार्य के दौरान यह जानकारी सामने आई कि पोषण ट्रैकर एप्लीकेशन में दर्ज बच्चों की जन्म तिथि एवं वास्तविक जन्म तिथि में भिन्नता है। यानी कि जो आपने पोषण ट्रैकर ऐप पर जो बच्चों का जन्म तिथि डाला है और जो रियल में बच्चों का जन्म तिथि है उसमें काफ़ी अलग पाया गया है, जिसके कारण बच्चों का वृद्धि निगरानी के उपरांत भी डैशबोर्ड में वास्तविक पोषण स्तर पर परिलक्षित नहीं हो पा रहा है। जैसे कि आप सभी को मालूम होगा कि जो बच्चों का रियल जन्म तिथि होता है उसी के आधार पर बच्चों का हाइट वेट और उसके पोषण स्तर को पहचाना जा सकता है कि वो बच्चा किस कैटेगरी में है, नॉर्मल है या फिर उस बच्चे में कोई कमी है। इसकी जांच हम लोग जन्म तिथि के अनुसार ही करते हैं। आपको जो रियल जन्म तिथि है उसको पोषण ट्रैकर ऐप में प्रोफाइल अपडेट करके सुधार कर लेना है। अतः इस क्रम में निर्देश दिया जाता है कि कार्यक्रम के पूर्व दिनांक सात एक दो हज़ार बाईस तक निम्न तैयारियां सुनिश्चित करें। जैसे कि सात एक दो हज़ार बाईस तक जो तैयारियां हैं वो आपको पूर्ण कर लेना है। जैसे कि क्या-क्या तैयारियां करना है आपको पे कुछ पॉइंट दिए गए हैं। यहाँ पे देख सकते हैं, पहला पॉइंट है पोषण ट्रैकर एप्लीकेशन में जीरो से छः वर्ष के सभी बच्चों का प्रोफाइल मुख्यतः जन्म तिथि के वास्तविक आंकड़े अपडेट करें। जैसे कि पोषण ट्रैकर ऐप में जो बच्चों का वास्तविक जन्म तिथि है उसको आप लोग अपडेट करें। दूसरा ऑप्शन दिया गया है पोषक क्षेत्र के सभी जीरो से छः वर्ष के बच्चों की सूची तैयार करते हुए सभी बच्चे का पोषण ट्रैकर एप्लीकेशन में पंजीकरण कराना सुनिश्चित करें। तो जो पोषण ट्रैकर एप्लीकेशन में जीरो से छः वर्ष के बच्चे छूट गए हैं, अभी उनका पंजीकरण नहीं हुआ है, तो उनका भी पंजीकरण आप लोग करना सुनिश्चित करेंगे। तीसरा पॉइंट दिया गया है कि वृद्धि निगरानी हेतु सभी वृद्धि निगरानी यंत्रों जैसे stadiometer, infantometer, weighing scale, mother and child and weighing scale infant की कार्यरत अवस्था के सभी केंद्रों में उपलब्धता सुनिश्चित करें, इसे अति आवश्यक समझा जाए। तो इस प्रकार से आप सभी को ये निर्देश दिए गए हैं कि जो जो गलतियां आपने पोषण ट्रैकर ऐप पे की हैं उसको आप लोग सुधार कर लें और जो आपको यंत्र दिए गए हैं वृद्धि निगरानी करने के लिए उनको आप लोग अपने anganbadi केंद्रों पर उनका जो स्थिति है उसको ठीक कर लें।
तो उम्मीद करता हूं कि आप सभी को आज की ये वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई हो तो इस वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें एंड इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा anganbadi बहनों तक शेयर करें। तो मिलते हैं फिर किसी नए टॉपिक नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए आप सभी का वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।